EZONE Marathi EDUCATION channel पर आप सभी का स्वागत। विद्यार्थी मित्रों, आज हम इस लाइव स्ट्रीमिंग रिकॉर्डिंग लेक्चर में देखने वाले हैं हिंदी निबंध निबंधमाला के EZONE Marathi EDUCATION पर आपको मराठी, हिंदी और इंग्लिश सभी विषयों के जो एसे राइटिंग है यह देखने के लिए मिलेंगी। चलिए हिंदी निबंध आज इस लाइव स्ट्रीमिंग रिकॉर्डिंग लेक्चर में देखने वाले हैं। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए। आज देखने वाले हैं भारत रत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर इनकी जीवनी पर जो निबंध लेखन है यह देखने वाले हैं। चलिए एक महत्वपूर्ण ऐसा निबंध आज देखने वाले हैं। भारत रत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर। डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर का जन्म 14 अप्रैल 1891 को मध्य प्रदेश के इंदौर ज़िले के महू गांव में हुआ था। उनका पूरा नाम डॉक्टर भीमराव रावजी रामजी आंबेडकर है, लेकिन उन्हें डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर के नाम से जाना जाता है। उनके पिता का नाम रामजी और माता का नाम भीमाबाई था। उनका परिवार दलित जाति का था, जिसे उस समय अछूत माना जाता था, इसलिए उन्हें कई बार अन्य जातियों के लोगों के खिलाफ सामना करना पड़ा। बाबा साहेब के पिता यानी रामजी हमेशा उनके भीमराव पर नज़र रखते थे ताकि उनका एक अच्छा संस्कार हो सके। उन्होंने हमेशा बाबा साहब को बेहतरीन किताबें पढ़ने दी। बाद में कोलंबिया विश्वविद्यालय और लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स दोनों में दोनों से अर्थशास्त्र में डायरेक्ट की उपाधि प्राप्त की। डॉक्टर आंबेडकर ने सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक, शैक्षणिक और धार्मिक क्षेत्रों में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उन्होंने दिन रात अध्ययन किया और भारत के संविधान का मसौदा तैयार किया। इस अवसर का लाभ उठाकर बाबा साहेब ने देश के सभी लोगों के हित में भविष्य के देश का संविधान बनाया। बाबा साहेब युग निर्माता थे। उन्होंने महाड़ सत्याग्रह, कालाराम मंदिर प्रवेश, मनुमूर्ति स्मृति दहन, हिंदू कोड बिल जैसे कई सामाजिक कार्य किए।
डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर एक अद्वितीय व्यक्तित्व थे। वे एक असाधारण प्रतिभाशाली लेखक भी थे। स्वतंत्र भारत के पहले कानून मंत्री थे। उन्होंने मूक नायक, बहिष्कृत भारत जैसे अन्य महान समाचार पत्रों का संपादन किया। उन्होंने सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक, शैक्षणिक, धार्मिक और पत्रकारिता कानून जैसे विभिन्न क्षेत्रों में अपनी पहचान बनाई। उन्होंने गरीबों, मजदूर वर्ग, गरीबों और शोषितों के अंधकारमय जीवन को ज्ञान का संदेश दिया। हिंदू धर्म में असमानता को देखते हुए उन्होंने बौद्ध धर्म अपना लिया। बाद में उनके कई अनुयायी इस धर्म में परावर्तित हो गए। उन्होंने 6 दिसंबर उन्नीस सौ छप्पन को दिल्ली में अपने घर पर अंतिम सांस ली। 1990 में उन्हें मरणोपरांत भारत रत्न, भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया। वर्तमान समय में यदि हम भारतीय अंबेडकर के विचारों को व्यवहार में लाए तो निश्चित रूप से भारत एक छलांग आगे ले जाएगा। इसी तरह आज हमने यह live streaming recording lecture doctor Babasaheb Ambedkar Bharat Ratna उनकी जीवनी पर देखा है। आप सभी ने इसे निबंध के तौर पर और उनकी जीवनी पर जो हम भाषण देते हैं उस भाषण के लिए यह लाइव स्ट्रीमिंग रिकॉर्डिंग लेक्चर एक महत्वपूर्ण होगा। आप सभी ने अंत तक देखा, आप सभी को मेरी ओर से धन्यवाद।